हलो स्टूडेंट्स अवेरी वाम वेलकम टो ओल अफ यू ओन आर यूट्यूब चैनल जमेट्री स्कूल डॉट इन एक बार फिर आप सब का स्वागत है मेरे साथ और में डिम्पल राना आपके लिए ले के आई हूँ आपके अपकमिंग एक्जामनेशन लाइक मिलिट्री स्कूल सैनिक स्कूल के लिए असेट ओफ 20 कोश्यंस आज हम करेंगे सैट नमबर 14 बच्चों एक्जाम बिलकुल पास आगिया है 17th of December को आपका मिलिट्री स्कूल के एक्जाम है इंडिया सैनिक स्कूल के एक्जाम जिन्वेरी में है तो अभी तक में 13 सैट्स रिलीज कर सक चुकियों बिलकुल फ्री ओफ कोस्ट अगर आपने वीडियो को नहीं वाच किया है तो कर लीजिए क्योंकि इससे बाहर आपका खुछ नहीं आएगा अगर आप साइंस में 50 में इसे out of 40 अबव लेकर आना चाहते है तो इन वीडियोस को बिलकुल इसकिप ना करके जाएं इन वीडियोस को क्या साती हमारे चैनल पर जितना भी हम तयारी कराते हैं किसी भी वीडियो को इसकिप ना करें क्योंकि every year हमारी वीडियो से काफी कोशन रिपीट होते हैं इसके लिए वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को बच्छो सब्सक्राइब कर लिजिए जिससे कि आपको जितनी भी वीडियो अपलोड होती हैं सबका नौटिफिकेशन मिलता रहे चाहे आप 6th क्लास के लिए पढ़ रहे हो या 9th क्लास के लिए तियारी कर रहे हो Current Affairs का, GK, Mathematics, English का बहुत अच्छा questions collection हम आपको इन 2 months में free of course प्रोवाइड कराते हैं तो इससे अच्छा platform आपको नहीं मिलेगा किसी एक platform पर stick रहके आप free of course तयारी भी कर सकते हैं उसके लिए हमारा जो Geometry School YouTube चैनल है आपके लिए बहुत ही अच्छा solution है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ये वीडियो आपको दिलाने वाली हैं आपके स्कूल्स में selection जिसके लिए आप पूरे साल से तयारी कर रहे थे चलिए स्टार्ट करते हैं आज की video, आई हो video आपको अच्छा लगेगा वीडियो को like करना ना भूले और comment section में अपना score जरूर डाला करें कि अगर आपने video को ध्यान से सुना है तो कितना आपने score किया है 20 में से क्या पता आपको out of 20 questions आते हो मेरे बताने से पहले ही तो अपना answer जरूर mention करा करें कि आपने वीडियो को देखा है और साथ ही यहाँ पर कितने आपके correct question आये हैं तो आज आपको देखना है कि 20 में साब कितने मुझे अपने marks बताते हैं तो चलिए start करते हैं आज का question number one रमेश अंकल has set up an electroplating factory near his village he should dispose of the waste of the factory तो यहाँ पर एक example लिया है रमेश अंकल का कि उन्होंने electroplating factory लगाई अपने गाउं के पास ही electroplating में क्या किया जाता है basically it is a technique जिसमें desired metal को caught किया जाता है on to the other to protect it from rusting और corrosion तो यहाँ पर इसमें use किया जाते हैं कुछ chemicals तो अगर उनको इसका क्या करना है waste को dispose करना है तो कहां कर सकते हैं आसपास की नदी में in the nearby pond, in the nearby cornfield or according to the disposal guideline of local authority very simple question थोड़ा सा भी idea है कि अगर वो इस तरह की चीज़े करते हैं तो he can cause water or as well as land pollution तो इससे बचाने के लिए हमको क्या करना चाहिए guidelines को follow करना चाहिए जो वहां के authorities के द्वारा दी गई है तो D is the correct answer question number second from chapter some natural phenomena consider the list of the terms given below आपको कुछ terms दी गई है like tsunami आप जानते हैं थंडर आजाता है आपका storms आजाता है waves में उसे tsunami बोलते हैं land slide हो जाता है flood आ जाती है that is the increment of the water in the river flow lightning होती है lightning due to the conduction of charges within the clouds or between two clouds or within the earth or the cloud तो इन में से इन चार टम्स में से earthquake जो भूकम्प होता है वो इन में से क्या-क्या cause कर सकता है तो आपको बताना है कि भूकम्प आने पर इन में से क्या हो सकता है tsunami आ सकती है, land slide हो सकती है, flood या ये तीनों ही चीज़े हो सकती है क्योंकि lightning के लिए earthquake responsible नहीं है क्योंकि earthquake क्या है ये under the earth crust होने वाला tremor है जो होता है within the tectonic plates जो under the earth crust layer में collide कर जाती है tectonic plate जिसकी वज़े से आपको ऊपर tremors feel होते है जटके feel होते है तो ये आपका earthquake है, तो ये तीनों ही चीज़ close कर सकती है, अगर ये under the sea आती है तो tsunami close कर सकती है इससे land slide बहुत easily हो सकता है और नदियों के उफान आ सकते है flood तो तीनों ही बिलकुल correct है तो ये option यहाँ बिलकुल सही है, चलिए आगे बढ़ते है which of the following solution will not bulb glow in figure तो यहाँ पर basically आपको बताया गया है कि आपके पस एक solution है जिसमें आपका bulb अगर glow नहीं कर रहा तो किस solution के case में ये glow नहीं करेगा, sodium chloride like यहाँ पर NaCl है इसी तरह आपका CuSO4 है और साथी आपका silver nitrate है तो आपको पता है जब भी यहाँ पर क्या होगा, electric current पास किया जाएगा तो यहाँ dissociation start हो जाएगा और dissociation के लिए यहाँ N positive, Cl negative charge generate होंगे, copper sulfate, CuSO4 Cu2 positive, SO4 negative Ag3 positive, Na और nitrite का minus 1 तो यहाँ पर sugar solution में किसी भी तरह का dissociation नहीं होगा तो bulb will not glow out in case of D तो D is the correct answer which of the following force is a contact force तो basically you can understand that forces are of two type contact force and second one is non-contact force बच्चों मैं हर वीडियो में जो भी मेरा question होता है मैं उसका आपको पूरा explain करती हूँ तो यहाँ पर contact force जब apply होता है when there is any physical touch जैसे की contact की बात करें तो आप ध्यान रखें अगर आपको अपने back को pick करना है तो you have to apply your muscles force तो यहाँ पर यह हो जाता है muscular force साथी force of friction जब दो surface आपस में contact में आते हैं तो उनमें क्या होता है surface की वज़े से friction लगता है तो यह दोनों ही आपके कैसे force है contact इसमें हमें एक body को दूसरी body के contact में आना पड़ेगा to apply the force लेकिन non-contact की बात करें जहाँ पर एक force होता है but without any physical contact that is gravity, magnetic कभी कभी क्या करते है magnet attract करती है, repel करती है एक दूसरे से दूर रह कर भी और charges इसे force होता है that is electrostatic force तो ये तीनों ही आपके non-contact force है तो इन में से physical force में जो आपका contact में है वो कौन सा है force of friction और muscular तो यहाँ पर हमारा option है force of friction या इसे frictional force भी कहा जाता है तो B is the correct answer In our country, large patches of forest are being cleared for cultivation of crops the environmental impact of such practice will lead to तो आपको पता है कि क्या होता है बड़े-बड़े forest को cut कर दिया जाता है to get the spare land for cultivation of crops तो इसका क्या lead हो सकती है ये practice क्या problem create कर सकती है soil erosion, soil का pollution, soil conservation या fertility तो अगर आप soil को clear करेंगे तो उसके top soil के erode होने के बहुत जादा chances है तो यहाँ पर correct option क्या है option A We can see a non-luminous object when the light dash तो non-luminous आपको पता है जो that do not give shine जो shine नहीं देता है वो objects आपके non-luminous objects कहलाते हैं तो आप इन्हें कब देख पाते हैं emitted by the object fall on the eye is reflected from the object जब light क्या होती है किसी भी like आपका moon है जैसे moon has not moon do not has its own light it just appear due to the light of sun तो जब light इस पर पढ़ती है तो वो reflect back करके वो हमारी आँखों तक आती है तो basically जब उस object पर light reflect करेगी तो वो towards our eye आती है तो इसी लिए reason होता है कि हम उन्हें देख पाते हैं तो B is the correct answer श्याम वास cooking potato curry ओना चूला to his surprise he observed that his copper vessel was getting blackened from outside तो यहाँ पर जो अर्दन port में अर्दन port में अर्दन lamp में वो यूज कर रहा था potato curry बना रहा था तो जो उसका copper port था वो slowly slowly blackened होने जा रहा था उसका क्या reason है proper combustion हो रहा था fuel का इसलिए वो black हो गया improper cooking चल रही थी इच्छे से cooking नहीं हो रही थी इसलिए black हो गया या improper combustion हुआ या burning of couple vessel हुआ तो basically आप जानते हैं कि combustion are of two type complete combustion, incomplete combustion तो अगर आपको incomplete combustion feel हो रहा है तो means वहाँ पर क्या हो रहा है air की proper presence नहीं है क्योंकि combustion के लिए fuel, oxygen, these are the requirements तो यहाँ पर जब proper oxygen नहीं मिलेगी तो proper combustion नहीं होगा तो इसलिए C is the correct answer if we apply oil on door hinges the friction will be very important question from friction chapter आपके जो doors होते हैं जहाँ पर hinges लगे होते हैं आप after some times वो जब tight हो जाते हैं doors तो we apply all oil there and what do oil do? these are the lubricants जैसे आप carom board पर powder sprinkle करते हैं तो lubricants क्या करते हैं basically तो जब आपके door hinges एक दूसरे में टकरा कर gate को अच्छे से नहीं खोलते क्योंकि यहाँ पर क्या और है friction बढ़ गया है जो क्या कर रहा है motion को oppose कर रहा है आपको पता है friction force is a force that oppose the motion यह क्या करता है motion को रोकता है तो जो door को proper open नहीं होने दे रहा है hinges में जो जग लग गया है तो motion oppose हो गया था तो friction decrease होने की वज़े से क्या हो गया है motion अब होने लगा है तो इसलिए आप oil apply करते हैं door hinges में क्योंकि वो friction को क्या कर देता है decrease कर देता है तो C is the correct answer in villages people use wood as fuel because यहाँ पर conservation से काफी अच्छे-च्छे question है क्योंकि conservation chapter से conservation of plants and animals से हमने ज़्यादा question नहीं भी पढ़े है और कुछ questions हमारे combustion से भी है it is considered to be an idle fuel येक idle fuel है बच्छो idle fuel क्या होता है जो readily available हो जाए less very less pollution generate करे उन सब को हम idle fuel मानते हैं जिसका calorific value बहुत जादा हो ठीक है readily available हो cheap हो ये सारी quality अगर उस fuel में है तो वे एक ideal fuel है of its easy availability and low cost ये हम मान सकते हैं बिलकुल villages में wood नहीं मिलेगी तो और क्या मिलेगा trees होते हैं बहुत सारी grasses होती हैं जिनको वो use करते हैं और अपने घर में खाना बना दे ये environment friendly तो बिलकुल नहीं है because lots of smoke is produced by them they can catch fire easily no wood का जो है उसमें क्या होता है अंदर moisture भी होता है जिसकी वज़े से उसका ignition temperature बहुत जादा कम नहीं जादा होता है तो वो जल्दी से जलती नहीं है आप उसके लिए kerosene oil भी use कर लेते है तो ये क्या है ये easily available है और इसकी cost low है इसलिए हम इसे use करते है बट ये ideal fuel बिलकुल नहीं है क्योंकि ये इसकी calorific value भी जादा नहीं है ignition temperature भी कम नहीं है और ये pollution भी बहुत जादा करती है तो ये ideal fuel नहीं है तो B is the correct answer तो boys A and B applying force होना block यहाँ पर दो boys है A and B वो क्या कर रहे हैं अपना box के उपर force apply कर रहे हैं अपनी तरफ से अगर यहाँ पर ये block क्या हुआ राइट की तरफ चला गया फोर एक्जामपल boy is there ठीक है यहाँ पर boy A है और यहाँ तो boy A की position यही है और boy B की है अगर यह क्या हुआ बी की तरफ चला गया तो what is the reason behind that magnitude of force applied by A is greater than that of B A का smaller than that of B net force block towards सारा A की तरफ आ गया है magnitude of force applied दोनों का equal है तो basically अगर box A से B की तरफ right में चला गया है तो obvious सी बात है कि जितना power के साथ boy A यहाँ पर force apply कर रहा था वो greater था than that B से तो इसलिए यह बिलकुल correct answer है तो इसलिए जो box था वो right side की तरफ shift हो गया है A is the correct answer बच्चों अगर आप तयारी करना चाहते हैं हमारे साथ online mode से full year तो आप हमारी website के थूँ हमारा study के purchase कर सकते हैं online आप application डाउनलोड कर सकते हैं website विजिट करने के लिए www.geometri-school.in पर को google में mention करें URL और यहाँ से आपको register करने के बाद आपको सारा हमारा यहाँ पर pack up दिख जाएगा कि किस तरीके से RMS, All India Sanic, UP Sanic के kits available हैं जिसमें already updated video course जल चुका है पूरा और अगर आप इसके साथ video से satisfied नहीं है और daily live classes भी लेना चाहते हैं तो 2-3 hours की live classes होती है with expert faculty इसके लिए आप अपना demo भी book कर सकते हैं पहले ही आपको ऐसा नहीं payment करना है और यह सारी चीज़े आपको हर तरह के course में मिलेंगी अगर आप से video course चाहते हैं तो यह भी ले सकते हैं साथ में अगर आप video भी नहीं चाहते हैं live courses भी नहीं चाहते सिर्फ questions की practice करना चाहते तो आप quizzes वाला portion भी purchase कर सकते हैं तो आप एक बार website को visit करे, registration करे और एक बार जरूर देखे कि geometry school किस तरीके से आपको in a prestigious school की तयारी कराते हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अगर कोई भी doubt है कि कैसे purchase करना है तो 7088 27111 पर आप call करके सारी जानकारी ले सकते हैं चलिए next question देखते हैं which of the following is not for fertilizer इन में से fertilizers के लिए क्या true नहीं है basically fertilizers क्या होते हैं जो factories में उरवरक तयार किये जाते हैं by using chemicals उनको use किया जाता है तो इन में से क्या उनके लिए true नहीं है they increase the yield बढ़ा देते हैं बिलकुल they're excessive use disturb the balance of nutrient in soil they are generally used in small quantity absolutely they are environment friendly environment friendly तो नहीं होते क्योंकि because these are chemicals तो ये पूरी तरह से environment friendly नहीं होते ये क्या भी है small quantity में भी होते है इनका excessive use क्या कर सकता है balance को क्या कर सकता है disturb कर सकता है but ये पूरी तरह से environment friendly नहीं होते क्योंकि ये भी land pollution create करते हैं तो D is the correct answer क्योंकि not true पूछाता है yield ये बहुत अच्छा देते हैं crop में कोई बिमारी नहीं लगने देते हैं और काफी अच्छी crop का produce यहाँ पर generate होता है तो D is the correct answer ये ball is moving on a floor along a straight path इक ball है जो straight path पर move कर रही है with a initial uniform speed state the conclusion you can draw from the statement क्या यहाँ पर statement है कि अगर वो freely fall कर रही है तो जो force है acting वो ball पर zero नहीं force तो लगेगा पका gravity का भी force है friction का भी force आ रहा है no gravitational force इस पर कोई gravity force नहीं है non contact force is acting on the ball against frictional force लग रहा है यहाँ पर ए gravity no frictional force act on rolling objects अभी आपने देखा था door hinges पे तो यहाँ पर जो आपके rolling objects होते हैं उन पर frictional force बिल्कुल less हो जाता है सबसे ज़्यादा frictional force का होता है static में फिर उसके बाद sliding और सबसे कम rolling में तो यहाँ पर frictional force नहीं लगता rolling objects पर तो d is the correct answer pressure is equal to अभी हमने बात करते हैं pressure की तो pressure किसको कहा जाता है pressure is defined as the force that is applied on per unit area per unit area पर लगने वाला जो यहाँ पर बल है दबाव उसे ही क्या कहा जाता है pressure कहा जाता है तो अगर relation के according देखे तो pressure is equal to force per unit area तो यहाँ पर क्या है pressure जितना जादा force होगा उतना जादा body pressure feel करेगी और जितना कम area होगा pressure will be more और जितना जादा area होगा pressure will be less तो यहाँ पर जो relation है वो क्या है force per unit area तो pressure is defined as the force per unit area तो A is the correct answer which of the following correctly represent the value of normal atmospheric pressure you know that there is a blanket of air surrounding us और उसका ही column per unit area हमारे ओपर क्या करता है pressure feel कराता है तो जो standard normal unit है जब barometer से barometer क्या है it is a device that is used to measure the atmospheric pressure तो जब आप measure करते हैं तो जो atmospheric pressure है वो कितना होता है तो यह basically 76 cm of mercury Hg बेंशन होता है अगर इसे mm मेंशन करें तो यहाँ पर 760 mm और pascals में होता है तो 103.325 kilo pascals यह तीनों यहाँ पर correct unit अगर आपका exam में यह नहीं आया तो 760 mm of mercury आ सकता है 101.32 kilo pascals आ सकता है तो अभी के according यह correct answer क्या है 76 cm of mercury normal atmospheric unit है जो measure की जाती है with the help of barometer तो D is the correct answer acceleration is a vector quantity which indicates that क्योंकि अब acceleration की बात करें तो यह vector quantity क्यों है क्योंकि इसमें magnitude भी है strength भी है और vector quantities वो होती है जिनमें magnitude भी होता है plus direction भी होती है तो इसी तरह तो यह तो आपको याद रख रख रहा है जिसे force एक vector quantity है जिसमें direction भी है magnitude भी है और acceleration क्या होता है acceleration को कहा जाता है it is a rate of change of velocity per unit time per unit time के साथ किसी भी body में change of velocity का होना क्या कहलाता है आपका acceleration तो it is a rate of change of velocity per unit time तो यह इसका relation है velocity per unit time तो जो क्या है यहाँ पर समय के साथ change हो रही है speed तो वो क्या है वो positive भी हो सकती है negative भी हो सकती है और zero भी आ सकता है तो acceleration जो है positive में भी आ सकता है negative में भी और zero भी आ सकता है तो याद रखना है acceleration एक vector quantity है क्योंकि इसमें magnitude भी होता है direction भी और acceleration होता क्या है it is the rate of change of velocity per unit time तो it can be either positive, negative और zero तो a can be the correct answer बच्चो अगर आप तयारी करना चाते है hostel mode से तो उत्तर प्रदेश बागपत में हमारा geometry defense academy है जिसमें admission start हो चुके हैं आप next session के लिए enrollment करा सकते हैं या तो आप call पर enrollment करा सकते हैं या अगर आप एक बार visit करना चाहते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर तयारी होती है तो आप visit कर सकते हैं क्योंकि seats बिल्कुल limited है every year hundred बच्चों को हम यहाँ पर prepare करते हैं जिसकी classes first of mars से start होने वाली है तो एक बार बच्चे को लेके जरूर visit करें और अगर आपके brother sister तयारी करना चाहते हैं किसी भी school के लिए GNVST हो सकता है विद्याग्यान हो सकता है आर के mission हो सकता है साथ आपका sanic school के लिए UP sanic तो आप किसी भी school के तैयारी कर सकते हैं geometry school के साथ तो अगर आपको fees का सारे information चाहिए किस तरीके से पढ़ाते हैं कैसा food provide किया जाता है कितना time classes होती है mini mocks, maha mocks कैसे conduct होते हैं तो आप इस number पर call करके सारी जानकारी ले सकते हैं चलिए आगे बढ़त two objects repel each other, two objects हैं जो एक दूसरे को repel कर रहे हैं तो यह repulsion किसकी वज़े से हो सकता है, frictional force, electrostatic force, magnetic, either magnetic और electrostatic तो basically अगर आप बात करो पहले magnet की, तो magnet के दो pole होते हैं north pole, south pole और यहाँ पर अगर यह south-south एक साथ आ गए तो यह क्या करेंगे, repel करेंगे, इसी तरह अगर north pole, north pole साथ हैं तो repel करेंगे, साथ ही बात करते हैं चार्जिस की, अगर similar charges होते हैं तो they repel each other, और opposite charges होते हैं तो they attract each other, तो जो यहाँ पर repulsion आपको देखने को मिल रहा है, यह attraction पर ही question आ जाए, तो attraction जो हो सकता है, वो किसकी वज़े से हो सकता है, इधर या तो magnetic की वज़े से भी या electrostatic की वज़े से भी, तो दोनों ही force जो आपके non-contact force है, इन दोनों की वज़े से दो body में repulsion और attraction देखा जा सकता है, तो D is the correct answer, a boy is pushing the box from right to left, तो यहाँ पर एक boy है, जो right to left क्या करा है, एक box को push कर रहा है, the force of the friction will act on the box from right to left, vertically downward, from left to right और vertically upward, तो सबसे पहले तो आपको friction के लिए frictional force का पता होना चाहिए, जिसे मैंने कई बार बताया, it is a force that oppose the motion from opposite direction, यह motion को oppose करता है, कहां से हमेशा all opposite direction से, तो यह बात आपको नहीं भूलनी है, और इसी पर ही हमेशा आपके question आते है, तो frictional force क्या करता है, किसी भी motion को oppose करता है, like यह body इधर move कर रही है, तो अगर box जा रहा है, right to left, तो frictional force कहां से लगेगा, left to right, तो इसलिए कुछ answer यहाँ पर क्या होगा, c बिलकुल correct है, चलिए आगे बढ़ते हैं, when the surfaces in contact tend to move or move with respect to each other, जब दो surface यहाँ पर contact में होते हैं, और यहाँ पर जो force of friction उनमें लगता है, तो वो कैसे, if the objects are only solid, if the objects are liquid, if the objects are gaseous, और whether they are solid, liquid or gas, तो आपको पता है, जो यहाँ friction force है, वो substances, क्योंकि आपको उता है, boats पर भी friction force लगते हैं, shift पर भी लगते हैं, gases में भी लगते हैं, तो या तो कोई भी आपका, even you know that liquid or gaseous की वज़े से, जो यहाँ पर friction है, that is, उनको drag बोलते हैं, तो यह किसकी वज़ हो, या liquid या gas, तब भी आपको friction force, आपको feel होगा, तो यहाँ पर यह come into play, तीनों ही case में आता है, तो D is the correct answer, what do freezing do when preserving food, बच्चो cooking and preserving से भी आपके अच्छे question आते हैं, तो आपको पता है कि preservation में freezing भी एक technique है, क्योंकि आप अपने food को refrigerate करते हैं, जो rest of बज जाता है, to check the growth of microorganism तो यह क्या करता है, food के product को hard कर देता है, flavor को fresh रखता है, या microorganism की growth को stop कर देता है, yes, क्योंकि low temperature पर भी microorganism survive नहीं कर पाते हैं, जैसे heating method में नहीं कर पाते हैं, जैसे कि pasteurization, जिसमें milk को heat किया जाता और फिर chill किया जाता है, वो किसलिए, जिससे कि microbes उसमें से kill हो सके, तो य which chemical is used to check the growth of microorganism, हमारे घर में बहुत सारे ऐसे chemical methods हम use करते हैं, food को preserve करने के, जैसे हमारा common salt है, हम edible oil जैसे pickles बनाते हैं, तो अपने edible oil add करते हैं, तो salt के साथ आप sugar से भी कर सकते हैं, तो इसी तरह कौन सा chemical हम purchase करते हैं, जो आपके as a food preservative use होता है, zinc sulfide, sodium benzoid, barium chloride and none of these, तो आप रखना है, sodium benzoid and sodium meta bisulphite, ये दो chemical आपके mention है, sodium meta bisulphite, दोनों ही chemical use होते हैं as a food preservation और आपने इने pickles में भी, jams में भी mention देखा होगा, bottles के उपर, तो sodium benzoid इसका correct answer है, तो ये दो chemical use किये जाते हैं, So student, these were your 20 questions, I hope you liked the video, video अच्छा लगे तो like जरूर करें, channel को subscribe करें, video को जादा जादा share करें और exam की preparation के लिए जमेट्प्रीडिफेंस academy के साथ बने रहें, thanks for watching, see you soon with the next set, bye bye